येलो प्रेंट्स विल्कम बेक तू फर्मा स्कुलिंग यूट्व चैनल दोस्तों हमने इसके पहले जो एक प्रोड़क्ट प्रोमोट किया था हूं उसका नाम तो रोमेटीन पी इसमें का कॉमिनेशन था असे क्लोफनेक अन पार आप आप से तमर और आज जो मैं प्रोड़क प्रोमोट करना जा रहा हूं उस प्रोड़क का नाम है रोमेटीन स्पी इसका जो कॉमिनेशन ऐसे क्लोफनेक 100 mg प्रासेटमल 325 जाए शराश्यों प्रोड़क्टीन मजी तो दोस्तों हमेशे की तर हम जानेंगी इस प्रोड़क्ट का इंट्रोड़क्शन सो रोमेटीन प्रोड़क्शन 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 प्रोड़क् benefits and here to select a group of doctors who can commit themselves to prescribe rheumatin SP in one or two specific induction इसमें और्टो इन्स जो भी कंसर्ण डॉक्टर के पास में हमें इसके प्रांट्स के benefits highlights करना है ताकि वो एक से दूग इंडिकेशन में हमारा product caught already squeak so let's start utterly for this product rheumatin SP doctorain trauma and post-surgical cases inflammations pain odelia and hematoma can delay healing so doctor please prescribe new rheumatin SP tablet which content acyclobenac 100 mg paracetamol 305 mg and sharashivvet 50 mg the sustained pain reliever results edema hematoma and speed of healing dr sharashiv by producing Rheumatin-SP restores microcirculations results edema and hematoma enhance antibiotic penetrations also asychlepanec results inflammation and associate pain and and provide analgesic effects and paracetamylion rheumatin sp is the most trusted analgesic and anti-piratic worldwide potentiate analgesic effect it provides the potentiate analgesic effects so doctor please receive rheumatin sp in accidental trauma burn trauma hematoma of knee and the doses are one or two tablets two to three days a day okay so dosto hummyshe ki tira mahiya haa pere kuch words joa hai iska meaning semjhau ga in trauma and post-surgical cases trauma ka meaning hota hai sadma mtlb eek dimag mein jo anxiety rhe ti hai koji chiz hamatsa amara saat me ho jata hai toh chiz dimag se jati nighi hai wo chiz hamare in mahiwa rheiro þrha haai ik dhrha di u wage so. aangoshe tira mahi dhra mahi de e н I en roaga aangoshe ki ki pinić born haua kami do tira mahi wadры em di Ye mahi को गएंगे पोस्सर्जिकल इंप्लेमेंशन सेनी सिवेर दर्थ पेन ओडिमा एनी मतलब जैसे उसको टोडिमा को हमों कैसे एक्सेसिव एकुमेलेशन ऑफ फ्लुईड मतलब हमारी स्कीन उप चल जाती है तो उसके नीचे पानी जम्म हो जाता है तो स्कीन के लेहर के नीचे लेइन वहां प्लुड जमू होचाता है उसके एक वूरेइटरैने मतलब होता है कि कि जैसे की जनरली हम कभी गिळजाते हैं कुछ्छ जखम लगती हो जयक acts ब्लैक हो जाती है मतलब वहां पर हमरा जो ब्लॉड होता है आक रच सब्सक्राइङ 2011 ऌको कहते हैं है उसके निज़ पानी पर भर चुका है एमेटमायनी कोई सेस हमारी बोड़ी के सेसे डैमेज हो चुके है जिसके विजसे हमारा ब्लड वहां पर जम हो चुका है तो ऐसी चुशिशन में जो हीलिंग होती है मतलब जो जख्यम को बैटने के लिए समय लगता है तक कि लॉंग तम तक लंबे समय तक के इसका इफेक्ट रहता है रिजॉल्ट से डीमा हमेटमयनी स्पीड़ फिलिंग यह डीमा और हमेटमय को हील करता है और हीलिंग फास करता है मतलब रिकुरी फास करता है शरश्य प्रक्राइश का है रोस्रिकोक सर्कुलेशन जो भी सेहल हमारा डैमेज हुए है जिसमें माइक्रो से tussen हुहा पर पर सर्कुलेशन का काम बढ़ाने का काम सर्कुलेशन अच्छा होगा तो अकिनी ले रहे हैं मेडिसीन में जो भी एंटिप्रीस ले रहे हैं तो वहां तक वो पोचेगी और अपना इफेक्ट करके जल्द इस जल्द अपना जखम ठीक करेगी कि हैसे प्लिकनों रिजोस इंफ्लाइमेशन असोसेट पेन ऐसे क्लिफिन एक जो है रिजोस इंफ्लाइमेशन मतलब जो भी पेंटाइक उसे कम करें गया या फिर जखम से लेटर जो भी कम देगा उसको कम करने का काम ऐसे क्लिफिन करता है और प्रवाइड अनलजेसिक एफेक्ट अनलजेसिक का मतलब होता है ते मेडिसीन देट रिलीव स्पें लग एक मतलब करती है है या बैद करने का कम खरता है और यह दवा यृप दुष्ट गरता है वह इसके साथ में फिवर भी कम करता है अतला जब भी कोई जगम होती है तो उससे घंड तो होता है इसके सात्में हो जाते है तो बंगर प्रोगर मेडियक लीस हavor बखाल भी आता हिये तो Mhmrico का मतलब होता है दे डिश नुब दे दिस सब इसबसे विश की वर जाता है तो पैरासेटमन नरमेड ही दिकन याür टीरल टीकम फिवर तुन कम ऐचा circuit नलीष आता है एक आश्रेशिक भी ए मतलब दद कम करने के शम्ता बड़ता है तो दोस्तों ये था हमार आज का प्रोड़क रोमेटी निस भी आपको अगर डिटेलिंग अच्छी लगी हो प्रोड़क का अगर समझ में आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्रेब जरूर कर दिएगा चैनल को अगर आपको कुछ मुझे बताना हो या कुछ आपको सुझा पोचाना हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप मैसेज कर सकते हैं तो गलिवार फिर मिलेंगे एक नए प्रोड़क के साथ में तब तक के लिए जय हीन तेंक यू